पहले लोग आपका मजाक उड़ाएंगे, फिर लोग आपका साथ छोडेंगे, फिर आपका विरोध भी करेंगे और फिर वही लोग कहेंगे कि हम तो पहले से ही जानते थे कि तुम लाइफ में कुछ जिन्दगी के अंदर कुछ बड़ा करोगे अच्छा करोगे हमें तुम्हारी काबिलियत पर कभी कोई शक नहीं था यही दस्तूर है सहाब लोगों का नमस्कार जैहिंद मैं हूँ आपका दोस्त कभी आदिगने स्वागत करता हूँ आप तमाम इससे पूर्व कि असी वीडियो आपने नहीं देखी तो प्लेलिस्ट में जाकर देख लिजेगा इंदि साहित इतियास प्रश्नोत्री नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है जिन साथियों ने टेलिगराम चैनल जोईन नहीं किया मेरा कभी आदिगनेश हिंदी नाम से प्रारंब करते हैं देखे साथ हूं हर कोई है जो हर किसी को प्रसंद नहीं कर सकता खुश नहीं कर सकता मेरा प्रियास रहता है आपको अच्छा से अच्छा कंट्रेंट देने का और बिल्कुल वाजिब समय के अंदर देने का यह नहीं कि पांस अवाल को में 25-30 मिन तक प्रियास रहता है जितने समय में डिलीवर होना चाहिए उतने समय में देने का अब आपको पसंद आता है तो आप लाइक किया कीजिए और दोस्तों को जोड़ा कीजिए और सब्सकाइब करके रख ले चैनल को गंटी पर प्लिक करके ताकि सूसना मिलती रहे सब की अपनी अपनी मती है अपनी अपनी सोच है बस परियास करते रहो आप कुछ अच्छा करने का दुनिया क्या कहती है कहने दो पहला सवाल है कि सब का निचोड लेकर तुम सुख से सुखे जीवन में बर्सों परभात हिमकन सा आसो इस विश्वे सदन में ये पंक्तियां या निम्न में से किस की है महादेवी वर्मा की सुमित्रा नंदन पंत की सूर्य कांत्रिपठी निराला की या फिर जैसंकर प्रसाद की बताईए पंत वर्मा निराला या फिर जैसंकर प्रसाद तो यहाँ पर अपना उत्तर हो जाएगा महादे उत्तर हो जाएगा जैसंकर प्रसाद क्या हो जाएगा जैसंकर प्रसाद निराला की पंक्तियां मिलती है प्रसिद कहीं बार पुछी किया आलाएं बहुत सारी निराला की एक आती है कि धन्य मैं पिता निरर्थकता कुछ भी तेरे हितने कर सका निराला की जीवन में बहुत उतार चड़ावे जो रहा था पंत की प्रसिद पंक्तियां पंत की ये पंक्तियां कहीं बार पुछी जाती है क्या छोड दुर्मों की मृद उचाया पहली लिख देता हूँ मैं छोड दुर्मों की इतना ध्यान में रखना मृद उचाया चोड दुर्मों की मृदुचाया तोड प्रकरती से भी माया बाल तेरे बाल जाल में कैसे उलजा दू लो चन अगला सवाद हिंदी कावे में जो चायावाद का यूग है ध्यान से समझेगा सवाल को यहाँ परिप्तिस्तान है हिंदी कावे में जो छायावाद यूग है वही हिंदी उपन्यास और कहानियों के संदर में क्या कहलाएगा सहाब गांध ही यूग, भारतेंद यूग, प्रेमचंद यूग या फिर जैसंकर परशाद यूग उत्तर हो जाएगा क्या प्रेमचंद यूग तो हिंदी कावे में जो छायावाद यूग है लेकिन हिंदी उपनियास और कहानियों के संदर में हम देखें तो वो हो जाएगा क्या प्रेम चंद यूग आप को लग रहा होगे सर मुझे से क्यों कर रहे होंगे जो गले में दिक्कत है न उस वज़े से मुझे कुछ पदार्थ डाल रखा जिसके वज़े थोड़ा सा गले को आराम रहे सवाल है अगला की कामाइनी के चलो उपर वाला में थोड़ा सा आपको बताते हैं इसकी और व्याख्या तो इसमें प्रेम चंद यूग हो जाएगा और छायावाद का समय आपको पता है क्या मिलता है चायावाद का समय क्या मिलता है 1918 से लेकर 1936 के दुरान और मुकुट धर जो पांडे हैं कौन यह मैंने कल भी बताया था मुकुट धर मुकुट धर जो पांडे साहाब है इनको लिखित रूप से चायावाद का क्या पर्थम प्रियोकता की सबसे पहले चायावाद का शब्द का प्रियोकता स्विकार है जो किया जाता है बारतेंदु यूग के समय को आपको समय का पताई है आपको 1857 से 1900 कौन सा बारतेंदु यूग का जो नाम है बारतेंदु हरिश्चंदर के जी के नाम पर ही पड़ा और इनका जन्म 850 में होता है 35 वर्ष की अलपायू में अवस्ता में निदन हो जाता है उसके बावजूत बिनों ने बहुत साइते है जो लिखा है हिंदी के अंदर बहुत देन है बहुत योगदान है इनका सवाल है बहुत अच्छा सवाल है कि कामाईनी के संधर्ब में ऐसत्ते कथन को चिनहित करना है आपको यानि कामाईनी जो ग्रंत है उसके विशे में यहाँ पर कौन सा विकल्प है जो ठीक नहीं है ऐसत्ते है पहला कि यह कृति अभेद मूलक एद्वेत वाद का शंखनाद करती है दूसरा कि यह नारी स्रिष्टी के लिए संधीवनी है तीसरा कि इस कृति में मानवे समयगों का उद्दाति करन नहीं हुआ है या नहीं है या फिर चौथा विकल्प है यह शाश्वत जीवन और कुष कल्यान का कवव है बताव कौन सा है जो कथन सही नहीं है ऐस अत्य है तो यहां पर हो जाएगा साथियों अपना सी विकल्प यह इस कृति मानवी समयगों का उद्दाति करन नहीं हुआ है यह बात इन्होंने ठीक नहीं लिखिया या यानि कि इस विकल्प में ये सही नहीं है ऐसत्य है कामाईने के विश्य में बाकि जब की तीनों है जो कथन सही है चलिए अगला सवाल देख लेते हैं कि प्रसाद की गीत कला का गीतात्म गर्षनाय करी प्रसाद की जो गीत कला है इसका उत्कृष्ट जो रूप है उनके कि संकलन में निए दिखाई देता है और भी रहतने किस संक्लन में बहुत उत्करिष्ट रूप बिल्कुल प्राकाष्टा पर जो बहुत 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 बह प्रसाद की गीतत का लाका उत्कृष्ट रूप उनके कि संक्लन में दिखाई देता है लहर के अंदर दिखाई देता यानि कि यहाँ पर चतुर्त जो विकलप है वो सही होगाilar कि कि आतिरिक्ट हम देखें प्रसाद की ओ रसनाइ तो और रसना cardboard वन मिलन प्रसाद की ओर रसनाओं के मैं बात करूँ वन मिलन एक रसना आती है जिसके बारे में कहीं बार परिक्षम सवाल आता है इसके अतिरिक्ट एक जो इनका चंपू कावे भी है उर्वशी उर्वशी की विशे में पूसले किस प्रकार कावे तो ये एक क्या है चंपू क कावे और चंपू कावे के विशे में सब जानते कि चंपू कावे किसे कहते हैं प्रेम राज्ये भी मिलती है इनका एक्रती और प्रेम पथिक भी मिलती है प्रेम पथिक कानन कुसुम ठीक है यह और अयोध्या का उद्धार इस प्रकार के रचना ही मिलती है और सारी मेहत्वपून इनकी तो अगला सवाल है कि कामाईनी को छायावाद का उपनिशद किसने कहा मैंने दो तिन रोज पूर एक सीरीज जो टेस्ट वीडियो डाला था उसके अंदर डिस्क्रिप्शने किसी सवाल की व्याख्या के अंदर मैंने यह चीज है जो आपको बताई थी जो व्याख्या में जो भी मैं आपको बताता हूं वो भी कई ने कई है जो सवाल है जो पूछे गए है तो इन सवालों को बड़ा गंबी रूप से आप تयार किया कीजिए कामाईनी को छायावाद का उपनिशद किसे कहा है किसने कहा है डॉक्टर नगेंदर ने गजानन माधहु मुक्ति बोध ने इंदरनात मदान ने या फिर शान्ति प्रिये दिवेदी ने बताईए जी उत्र हो जाएगा शांति प्रिये दिवेदी महोदय ने कहा कि कामाईन क्या है छायवाद का उपनिशद है चलिए मान लेते हैं इनकी बात सवाल है नारी तुम केवल श्रद्धा हो ये पंक्ति कई बार पूछी गई और बहुत महतोपुण और आपको पता भी होगा नारी तुम केवल श्रद्धा हो किस रचना में है किस रचना में बताओ देखें कामाईनी चंद्रगुप्त शाकेत और भारत भारती साहित इतियास की दृष्टी से तो महतोपुण है ये सवाल और सेकंड ग्रेड़ वालों के लिए तो बिल्कुल आसान भी होना चाहिए सवाल तो यहां पर उत्तर हो जाएगा अपना एक किसकी है कामाईनी प्रकाशन वर्स कामाईनी गार तो 1935 देखने को मिलता है सर्ग पूसले तो 15 सर्ग मिलते हैं और मुक्षे चंद पूसले इसका तो चंद इसमें क्या यह सारी विशेशता में बता दे रहा है आप रख तंटक चंद है जो देखने को मिलता है इसमें और इसका जो अंगीरस ह इसकी तो थो क्या है अंगीरस की बात आए तो यहां पर शांत या फिर निर्वेद भी आ सकता है यह सारी बते हैं वाकर चंदरगुप्त हो गया जए संक्र-प्रसाद का नाटक है जए जबन में यह जैसेंकर प्रसाद का नाटक है समय इसका देखने को मिलता है हमें 1931 के तक्रीबन साकेत 1931 भारत बारती यह सब है जो मैतलि स्रण गुप्त द्वारा रचित का वह हैं चलिए अगला सवाल कि धिक जीवन जो पाता ही आया है विरोध इस सवाल को बहुत अच्छे से दे अभिवेक्ति मिलती है किसके जीवन सत्य की अभिवेक्ति मिलती है निराला अनुमान लक्षमन जी विवेशन बताओ देखें तो यहां पर उत्तर क्या हो जाएगा सूर्य कान त्रिपाठी निराला का जो जीवन सत्य है उसके विवेक्ति देखने को मिलते हैं इनको वोसे भी सिमिल होती लेकिन हां पर एक चुरी कात्र पाटे निराला जीवन साथिक देखने को मिलती है की सवाल है अगला कि निराला के अनुसार हिंदी में मुक्तक का वेक किस चंद की और बुनियाद कि संद की बुनियाद पर सफल हो सकता है कि हिंदी में जो मुक्तक कावे किस संद की बुनियाद पर सफल होगा तो रोला चौपाई दोहा या फिर कवित निराला के according कौन सा वो छंद है जिसकी बुनियाद पर है जो हिंदी का जातिये छंद भी कहा है क्या कहा है जातिये छंद भी तो ये थे आज की वीडियो में कुछ महत तो पूर्ण सवाल देखिए पढ़ाई को लेकर आपकी कोई भी समझ से है तो आप यहां कमेंट कर सकते हैं बाकी मेरा जो दूसरा चैनल है आदी की अवाज नाम से इस पर मैं केवल मोटिवेशनल वीडियो डालता हूँ पढ़ाई से संबन दती ही आदी की अवाज नाम से मेरा दूसरा यूट्व चैनल है जरूर इसको सब्सक्राइब किजी यहां पर भी मोटिवेस्टन वीडियो में डालता रहता हूं और वीडियो को लाइक करते हैं अभी लाइक नहीं करते हैं आप लोग शेर भी किया करें और दोस्तों को भी जोड़े अपना इस चैनल को परिवार को आगे बढ़ाएं ताकि और सातियों की मदद हो पहली बार द देखने वाले सभी साती चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लें ताइगर वीडियो को सुचना मिलती रहे जाहिन फूर मिलता है